Hey guys, welcome back to my YouTube channel which is Ishwari's classes. और आज के वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं can be. So let's start it. सबसे पहले हम can be क्या होता है वो देख लेते हैं। तो can be का मतलब होता है बन सकता है, हो सकता है या फिर रह सकता है। अगर हमें फॉर्मूला बनाना है और अगर हमें पॉजिटिव में सेंटेंस बोलने हैं तो हम यूज़ करते हैं formula subject plus can be plus noun और एडजेक्टिव और प्रोनाउन, ठीक है। और अगर हमें निगेटिव में सेंटेंस बनाने हैं तो हम फॉर्मूला यूज़ करते हैं subject plus can't be plus noun और एडजेक्टिव और प्रोनाउन, ठीक है, समझ में आया। सो कुछ सेंटेंस देख लेते हैं। फर्स्ट सेंटेंस है मैं डॉक्टर बन सकता हूँ। तो यहाँ पर सब्जेक्ट है आई, सब्जेक्ट के बाद can be और उसके बाद हमने नाउन लिया है और doctor, I can be a doctor. और निगेटिव में I can't be a doctor, यानी मैं डॉक्टर नहीं बन सकता हूँ। सेकेंड सेंटेंस है वो मेरा दोस्त हो सकता है। तो यहाँ पर सब्जेक्ट ही, ही के बाद can be और उसके बाद my friend, और निगेटिव में ही कांट बी my friend, यानी वो मेरा दोस्त नहीं हो सकता है। थर्ड सेंटेंस है वो घर पे हो सकती है। तो यहाँ पर सब्जेक्ट she, she के बाद can be, can be के बाद एट होम, और निगेटिव में she can't be at home, यानी वो घर पे नहीं हो सकती है, ठीक है, समझ में आया। So friends, if you like this video so please like, share and subscribe to my YouTube channel and also press the bell icon to get the notification of all video. Okay friends, thank you, bye.